आज मैं आपके सामने एक विशेष शहर के बारे में बताना माँगता हूँ और उसका हमारे जीवन में क्या संबंध है और क्या हम सीख सकते हैं। जैसा कि आपने टाइटल में देखा होगा, जैसा कि हमारा शीर्षक कहता है, पिरगमुन क्या है। आप भी सोच रहे होंगे भाई कैसा अजीब सा टाइटल है। सो चलिए अब इसी के बारे में विचार करते हैं कि पिरगमुन क्या चीज़ है। एक्चुअली पिरगमुन जो है वो एक बहुत पुराने समय में एक शहर हुआ करता था। जब प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में थे करीब 2000 साल पहले, और उसके 100 साल पहले, प्रभु यीशु मसीह के 100 साल पहले ये शहर बना हुआ था जिसका नाम है पिरगमुन। अब आप सोच रहे हैं कि भाई उस शहर से हमें क्या लेना देना, बहुत कुछ लेना देना है। और ये बाइबल में पाया जाता है। यदि आप पढ़ें प्रकाशित वाक्य तो वहाँ पर आपको सात कलीसियाओं के बारे में जिक्र किया जाता है। सात कलीसियाएँ हैं जो प्रभु परमेश्वर उनको वचन देते हैं, उनके जीवन में कुछ कमियाँ पाई जाती हैं, अगर वे उन कमियों को दूर करेंगे तो परमेश्वर आशीष देगा। ये सातों कलीसिया इसी जगह पर पाई जाती है और उस जगह का नाम है तुर्किस्तान या टर्की। पश्चिमी भाग के तुर्किस्तान में ये सातों कलीसियाएँ पाई जाती हैं और उनमें से एक कलीसिया का नाम है पिरगमुन या इंग्लिश में हम कहेंगे परगमस। ठीक है, तो आज हम इस पिरगमुन के बारे में देखेंगे कि ये क्या कलीसिया थी, इसका क्या बैकग्राउंड था और क्या हम सीख सकते हैं। तो इसके दो भाग होंगे। आज मैं आपके सामने Part 1 या भाग 1 आपके सामने बोलूँगा, उसके बाद आप ज़रूर पार्ट 2 भी सुनिए ताकि आप इसका पूरा पिक्चर, संपूर्ण पिक्चर देख सकें कि चर्च जो था पिरगमुन में, उससे हम क्या सीख सकते हैं, बाइबल क्या बताती इसके बारे में और हमारा इसके प्रति क्या प्रत्युत्तर होना चाहिए। ठीक है, तो आइए हम देखेंगे। पहली बात हम देखते हैं कि जो पिरगमुन था वो एक अन्य जातियों का शहर था।
उस शहर में कई प्रकार के मूर्ति पूजक थे, कई प्रकार के टेम्पल्स, मंदिर पाए जाते थे, जैसे कि ज़्यादातर शहरों में पाए जाते हैं। और विशेष करके ये जो मंदिर हैं, हालाँकि कई मंदिर थे, सैकड़ों मंदिर थे, लेकिन तीन विशेष मंदिर पाए जाते थे। एक तो राजाओं को आराधना करने के लिए मंदिर पाया जाता था, और एक ज़ीउस करके एक देवता हुआ करता था जो उस समय के लोग उसकी आराधना करते थे, उसका मंदिर पाया जाता था। और एक चंगाई करने वाला मंदिर भी पाया जाता था। जी हाँ, चंगाई करने वाला मंदिर का मतलब ये है कि जो उसके मंदिर में जाता था, वहाँ पर कुछ विशेष प्रकार की जो सांप होते थे वो उनको चंगाई का संदेश देते थे। और हालाँकि इसमें मैं ज़्यादा बोल नहीं सकता, लेकिन इतना ही आप ध्यान रखें कि इसके जो हाथ में जो राजा, जो चंगाई करने वाला जो राजा था, उसके हाथ में एक डंडा हुआ करता था और उस डंडे में सांप लिपटा हुआ रहता था। और रात को सोते समय जो भी बीमार होते थे, सोते समय सोते समय वो आते थे यहाँ पर इस मंदिर में, और सांप उनके ऊपर जा करके उनको चंगाई देता था, उनको स्वप्न में कई दर्शन देता था। तो लोग यहाँ पर बहुत मात्रा में आते थे आराधना करने के लिए और चंगाई पाने के लिए। इन चीज़ों की वजह से ये मंदिर, ये शहर जो है, मंदिरों वाला शहर कहलाया जाता था। और इसीलिए इसीलिए वचन में लिखा हुआ है कि ये जगह जो कहलाती थी शैतान की जगह है, जहाँ पर शैतान का सीट है, जहाँ पर शैतान विराजमान है। जी हाँ, तो मैं उसी को ध्यान में रखते हुए आ, कुछ पदों को पढ़ूँगा और फिर हम उसको दो भागों में बांटेंगे। जैसा मैंने कहा शुरुआत में कि ये पहला भाग आज मैं आपके सामने रखूँगा और उसके बाद दूसरा भाग भी आप ज़रूर सुनिए। इससे पहले कि हम इसके बारे में थोड़ा व्याख्या करें, मैं आपके लिए ये पद पढ़ना माँगता हूँ ताकि आप इन पदों को सुन करके उस पर विचार करें, अपने बाइबल में देख लें और जैसे जैसे मैं व्याख्या करूँगा उसके अनुसार हम आगे बढ़ेंगे। और ये पर्टिकुलर पैसेज, ये भाग जो पाया जाता है वो प्रकाशित वाक्य उसका दूसरा अध्याय 12 से 17, प्रकाशित वाक्य उसका दूसरा अध्याय 12 से 17। सुनिए, पिरगमुन की कलीसिया के स्वर्गदूत को यह लिख, जिसके पास तेज दोधारी तलवार है, वह यह कहता है, मैं यह जानता हूँ कि तू वहाँ रहता है जहाँ शैतान का सिंहासन है, और मेरे नाम पर स्थिर रहता है और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे हटे नहीं हटा, जिनमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी अंतिपास तुम्हारे बीच उस स्थान पर मारा गया जहाँ शैतान रहता है। पर मुझे तेरे विरुद्ध कुछ बातें कहनी है, क्योंकि तेरे यहाँ कुछ तो ऐसे हैं जो बिलाम की शिक्षा को मानते हैं, जिसने बालाक को इस्राएलियों के आगे ठोकर का कारण रख दिया कि वे मूर्तियों पर चढ़ाई गई वस्तुओं को खाएँ और व्यभिचार करें। वैसे ही तेरे यहाँ कुछ तो ऐसे हैं जो निकुलियों की शिक्षा को मानते हैं। अतः मन फिरा, नहीं तो मैं तेरे पास शीघ्र ही आकर अपने मुख की तलवार से उनके साथ लड़ूँगा। जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है। जो जय पाए उसको मैं गुप्त मन्ना में से दूँगा और उसे एक श्वेत पत्थर भी दूँगा और उस पत्थर पर एक नाम लिखा होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवाय और कोई न जानेगा। यहाँ तक तो आप जैसा सुन चुके हैं कि यहाँ पर एक कलीसिया थी, कलीसिया की स्थापना हुई। जी हाँ, ऐसे माहौल में जहाँ पर मूर्ति पूजा बहुत रूप में होता था, जहाँ पर शैतान का सीट था, शैतान का सिंहासन था, वहाँ पर भी प्रभु यीशु मसीह का सुसमाचार गया और उस पर, उस जगह पर वो कलीसिया बनाई गई। और इस कलीसिया का नाम है परगमुस की कलीसिया या पिरगमुन की कलीसिया यहाँ पर मनाई जाती थी। और इसी कलीसिया में लोग आगे बढ़ते थे, बड़े अच्छे लोग थे, लेकिन उनमें कुछ कमियां थी जिसके बारे में हम बाद में देखेंगे। सो आइए हम देखें पहले पद से लेकर के, आ, पहला जो बारहवां पद है वहाँ से लेकर के हम आगे देखेंगे। पहली बात हम देखते हैं कि इस पिरगमुन की कलीसिया में एक बात जो परमेश्वर का वचन बहुत साफ रीति से कहता है कि पिरगमुन की कलीसिया के स्वर्गदूत को यह लिख, जिसके पास दो धारी तलवार है, वह यह कहता है, क्या कहता है? मैं यह जा, तो जानता हूँ कि तू वहाँ रहता है जहाँ शैतान का सिंहासन है और मेरे नाम पर स्थिर रहता है और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिसमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी अंतिपास तुम्हारे बीच उस स्थान पर मारा गया जहाँ शैतान रहता है। तो देखिए, बड़े ध्यान से सुने इस बात को कि पिरगमुन की कलीसिया को पवित्र आत्मा क्या कहता है। स्वर्गदूत को या लिख, वहाँ के जो जो कलीसिया का स्वर्गदूत है उसको लिख।
जिसके पास तेज दो धारी तलवार है, वो कहता, अब तेज दो धारी तलवार कौन रख सकता है? कौन है? जी हाँ, ये कोई और नहीं, ये प्रभु यीशु मसीह की बात है। जी हाँ, जो वचन वो बोलते हैं, दो धारी वचन जो उनके मुख से निकलता है, वो ये कहता है। जी हाँ, तो जब दो धारी तलवार की बात आती है तो इस बात का ध्यान रखें कि दो धारी तलवार क्यों? क्योंकि जब भी परमेश्वर का वचन आता है तो पहले तो वो जीवनदायक वचन होता है, और यदि लोग न माने उस वचन को तो भाई न्याय वाला वचन होता है। जी हाँ, दुख देने वाला वचन होता है। इसीलिए कहा गया है दो धारी तलवार। अब अगर हम वचन को ग्रहण करते हैं तो हम आशीष पाते हैं, यदि हम वचन का तिरस्कार करेंगे तो भाई न्याय आ, को देखेंगे या दुख को सहेंगे, ऐसा हम देखते। तो ये जो बोलने वाला कौन है? ये बोलने वाला हमारा प्रभु यीशु मसीह है। और यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पिरगमुन की कलीसिया को लिख, और ये जो लिख लिखने के लिए जो बोल रहा है वो स्वर्गदूत को लिखने के लिए बोल रहा है। अब प्रभु यीशु मसीह क्या कहते हैं, तेरहवां पद सुनिए, बहुत महत्वपूर्ण है। मैं यह तो जानता हूं कि तू वहां रहता है जहां शैतान का सिंहासन है। कहने का मतलब परगमुस एक ऐसी जगह थी जहां पर शैतान का एक बहुत जबरदस्त प्रेजेंस, उसकी उपस्थिति थी, क्योंकि वहां सांपों की भी पूजा होती थी। और जो राजा रोमन राज के साम्राज्य के जो राजा थे, अधिकारी थे, उनका भी मंदिर था। ज़ीउस करके एक जो देवता उनका होता था, उनका भी मंदिर था। तो एक तरह से शैतानी बात ही है ये, हम देखते हैं यहाँ पर। इसीलिए लिखा हुआ है ये शैतान की जगह है जहाँ पर ये सब चीज़ें होती हैं। हाथ के बनाए हुए मंदिरों में परमेश्वर नहीं रहता, वहाँ शैतान रहता है। ठीक है, ये यहाँ पर लिखा हुआ है जहाँ शैतान रहता है। लिखा हुआ बहुत अच्छी तरह से, जो पिरगमुन की जो कलीसिया थी वो बहुत अच्छी कलीसिया थी। उनमें कुछ गड़बड़ियां थी जिसके बारे में हम दूसरे भाग में देखेंगे, लेकिन एक प्रोत्साहन वाली बात यहाँ पर हम देखते हैं और वो इस प्रकार से है। सुनिए क्या प्रोत्साहन के वचन इस कलीसिया के लिए देता है। लिखा हुआ है कि मेरे नाम पर यह कलीसिया क्या है, स्थिर रहती है, और मुझ पर विश्वास करने वालों में से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिसमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी अंतिपास तुम्हारे बीच उस स्थान पर मारा गया जहां शैतान रहता है। <laughs> ये दो बार आया, जहां शैतान रहता, मतलब ये बहुत ही जबरदस्त जो एंटी क्राइस्ट या यीशु मसीह के विरोध में जो लोग रहते थे वहाँ बहुत बड़ी तादाद में था, क्योंकि जहाँ पर अन्य जातियों के मंदिर, पूजा, मूर्ति पूजक और तरह तरह की चीजें होती हैं, वो परमेश्वर का नहीं है, वो शैतान की जगह है, है ना। तो उस जगह में भी परमेश्वर की कलीसिया थी, परमेश्वर की जीवित कलीसिया थी और वो बड़े विश्वास योग्य कलीसिया कहा गया। यहाँ पर लिखा हुआ, जैसे मैंने आपके सामने पढ़ा कि एक विश्वास योग्यता वाली कलीसिया थी। और उसमें से एक बात हम देखते हैं, जो दो धारी तलवार वाले वचन दिए गए हैं, यीशु मसीह ने कहा कि उसमें से एक व्यक्ति था, उसका नाम था अंतिपास, जैसा मैंने अभी आपके सामने पढ़ा। वो अंत तक, अंत तक, मरने तक प्रभु में विश्वास योग्य रहा। अगर हम देखें प्रभु यीशु मसीह के वचन में, तो मैं आपके लिए कुछ पढ़ूँगा। यूहन्ना उसका बारहवां अध्याय अड़तालीस पद, यूहन्ना उसका बारहवां अध्याय और अड़तालीस पद में क्या लिखा हुआ है, जरा ध्यान से हम देखेंगे। बारहवां अध्याय और अड़तालीस पद, यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, जो मुझे तुच्छ जानता है और मेरी बातों को ग्रहण नहीं करता, उसको एक ठहराने वाला तो, दोषी ठहराने वाला तो एक है, अर्थात वचन जो मैंने कहा वह अंतिम दिन में भी उसे दोषी ठहराएगा। तो ये दो धारी तलवार का दूसरा धार है। अब अंतिपास जो था वो परमेश्वर के वचन पर अटल रहा, जीवते वचन पर अटल रहा, परमेश्वर आ, के साथ बड़ा विश्वास योग्य रहा। और ऐसा बताया जाता था कि वहाँ के जो प्रीस्ट थे, वहाँ के जो मंदिर के जो पुजारी थे, उनको अंतिपास बिल्कुल पसंद नहीं था, क्योंकि वो जीवते परमेश्वर की आराधना करने के लिए लोगों से बोलता था। और ये जो पुजारी थे मंदिर के, ये बहुत नाराज हो गए उससे और उसको राजा के पास लाया कि भाई अंतिपास जो है वो आ, हमारा विरोधी है और एक यीशु मसीह के बारे में बताता है। तो राजा बहुत इससे बहुत निराश हुआ और उसे बहुत दुख हुआ और उसने फिर क्रोध में आकर कहा कि अगर ये अपनी बातों से नकारता नहीं है तो इसको सजा दो। ये सब चीज़ें जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ये इतिहास में पढ़ते हैं, चर्च हिस्ट्री में पढ़ते हैं, जहाँ पर कलीसिया की जो इतिहास है उसमें ये बात पाई जाती है। तब उन्होंने क्या किया, अंतिपास ने बोला नहीं, मैं तो जीवते परमेश्वर की आराधना करता हूँ, ये मूर्ति पूजा और ये सब उल्टी सीधी चीजें जो आप कर रहे हैं ये शैतान की ओर से, ये शैतान का जगह है। तब उन लोग क्रोध से बहुत भड़क गए और उन्होंने उसको, ऐसा बताया जाता है कि उसको लिटा दिया एक लोहे के ऊपर और नीचे से बहुत ज़बरदस्त आग जलाई और वो रोसा हो गया, वो भुन गया उस आग में, लेकिन उसने प्रभु यीशु मसीह का इनकार नहीं किया और वो मरते दम तक प्रभु यीशु मसीह का विश्वास योग्य दास बना रहा। और मेरे प्रियो, ये मेरे लिए बहुत आसान है बोलना, लेकिन अंतिपास के लिए बहुत मुश्किल वाली बात थी और हमारे लिए और आपके लिए एक बड़ा, क्या बोलते हैं इनकरेजमेंट की बात है, हैं, प्रोत्साहन वाली बात है कि हम अंतिम दम तक परमेश्वर के साथ विश्वास योग्य में, विश्वास योग्यता में बने रहें। और इसीलिए उसका नाम यहाँ पर आया है। क्या नाम आया है? अंतिपास, जो मैंने अभी आपके लिए पढ़ा था। और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा। मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं प्रकाशित वाक्य दो उसका तेरहवां पद। और मुझ पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिनमें मेरा विश्वास योग्य साक्षी ये अंतिपास तुम्हारे बीच उस स्थान पर मारा गया जहां शैतान रहता है। कितनी आ, बहुत भयंकर बात है, बहुत आ, एक तरह से हम देखते हैं आ, यातना वाली बात, लेकिन फिर भी चर्च आगे बढ़ता रहा और विश्वास योग्य बना रहा। और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि ये जो दो धारी तलवार है वो प्रभु परमेश्वर का वचन है, जैसे कि इब्रानियों और उसका चार अध्याय और उसका बारहवां पद में हम देखते हैं, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित, प्रबल और हर एक दोधारी तलवार से भी बहुत उत्तम है, प्राण आत्मा को गांठ गांठ और गुदे गुदे को अलग करके आर पार छेदता है और मन की भावनाओं और विचारों को जांचता है। इतना जबरदस्त परमेश्वर का वचन है जो हमारे जीवनों में, आपके जीवनों में प्रभाव डालता है। और इसी वचन के द्वारा वो कलीसिया वहां पर स्थापित की गई जिसको हम बोलते हैं, बाइबल बताती है, पिरगमुन की कलीसिया। और कि वो प्रभु यीशु मसीह वहां पर कहते हैं कि वो विश्वास योग्य रहे, स्थिर रहे, और उनमें से एक व्यक्ति जिसका नाम अंतिपास था वो प्रभु के लिए अपने आप को, अपना जीवन दे दिया, विश्व अंत तक विश्वास योग्य रहा। और बाइबल में लिखा है कि जो अंत तक धीरज धरे रहेगा, मरने तक विश्वास योग्य बना रहेगा, उसको जीवन का मुकुट दिया जाएगा। और मैं सोचता हूं वचन के अनुसार कि अंतिपास को जीवन का मुकुट दिया गया।
आज हम यहीं तक देखेंगे, लेकिन इस कलीसिया में अच्छाई के अलावा कुछ बुराइयाँ भी थी जो हम अगले भाग में स्टडी करेंगे। जरूर सुनिए कि कुछ ऐसी बातें थी जो पिरगमुन की कलीसिया के सामने कमजोरी थी, उनके जीवन में पाप भी था। और वो पाप क्या था वो तो खैर आपने पढ़ लिया होगा, मैंने आपके सामने पढ़ा, लेकिन इसके बारे में हम और अध्ययन करेंगे हमारे दूसरे भाग में, इसी से संबंधित पिरगमुन की कलीसिया के बारे में कि अच्छाई के साथ साथ कुछ कमजोरियाँ थी, कुछ पाप थी, और कैसे उसमें को कलीसिया को पश्चाताप करने की जरूरत थी उन पापों से। तो यहाँ पर मैं बंद करूँगा, सिर्फ इतना ही कहूँगा कि हम परमेश्वर के वचन को प्राथमिकता दें अपने जीवन में, और जैसे अंतिपास जो व्यक्ति था, प्रभु का दास, प्रभु का सेवक, वो मरते दम तक विश्वास योग्य बना रहा। क्या हम विश्वास योग्य बने रहेंगे? क्योंकि प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि एक चीज जो परमेश्वर चाहता है, वो चाहता है कि हम विश्वास योग्य बने। धन्य है वो विश्वास योग्य दास जो अंत तक धीरज धरा रहता है। तो मेरे प्रियो, हम यहीं पर समाप्त करेंगे इन दो शिक्षाओं से, पिरगमुन की कलीसिया जो से जो हम सीखते हैं, लेकिन दो और भी दो तीन बातें हम सीखेंगे जो पिरगमुन की कलीसिया के साथ कमजोरी भी थी। जरूर अगले भाग को, भाग दो को जरूर सुनिए।